गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का हमारा टॉपिक रहेगा नई यूनिट जिसके साथ हम स्टार्ट कर रहे हैं, वो है अपने पास प्रेसिपिटेट titration. तो यहाँ पे प्रेसिपिटेट titration को समझने से पहले हमें क्या समझना पड़ेगा कि प्रेसिपिटेट होता क्या है। तो इस यूनिट के अंदर हम क्या क्या पढ़ेंगे प्रेसिपिटेट के अंदर? यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि प्रेसिपिटेशन क्या है, precipitation titration क्या है और कौन कौन से मेथड इसके अंदर अपन एप्लीकेशन में यूज में लेते हैं। ठीक है, तो जनरली हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले टॉपिक जिसमें हमारे पास आता है precipitation reaction. तो precipitation reaction क्या होती है, क्लियर? तो यहाँ हम क्या समझेंगे precipitation reaction क्या होती है। तो हमने केमिकल रिएक्शन पढ़ी है, उसके अलग अलग टाइप पढ़े हमने अलग अलग, ठीक है, जिसके अंदर हमने अलग अलग एसिड बेस रिएक्शन पढ़ी है, precipitation reaction है अपने पास, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक रिएक्शन हमने पढ़ा है। इसी के साथ हमने यहाँ पे कॉम्प्लेक्सोमेट्री के साथ साथ रेडॉक्स रिएक्शन पढ़ा है। तो अलग अलग हमने रिएक्शन के टाइप पढ़े। तो उसी में से एक रिएक्शन का टाइप अपने पास आता है precipitation reaction, जिसको कि हम precipitation titration के लिए यूज में लेंगे। तो precipitation titration के अकॉर्डिंग हम कह रहे हैं precipitation reaction. तो precipitation reaction क्या होती है? A chemical reaction occurring in an aqueous solution where the two ionic bonds combined and result in the formation of a insoluble salt. तो प्रेसिपिटेशन हम रिएक्शन के अंदर क्या देख रहे हैं कि जब भी हम precipitation reaction करा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, हमने कोई सॉल्वेंट सिस्टम लिया है, तो यहाँ पे जो सॉल्वेंट सिस्टम होगा वो क्या होगा अपने पास एक्वस मीडियम होगा। मतलब हम पानी के अंदर कोई दो कंपाउंड, ये दो सब्सटेंट हम उसके अंदर डिसॉल्व कर रहे हैं, जो कि उसके अंदर डिसॉल्व होने के बाद में क्या होगा, अपने आप में आयनिक फॉर्म में वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होंगे और उसके अंदर कोई दो कंपेटेबल आयन होंगे, वो आपस में रिएक्ट करेंगे और इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट बनाएंगे। तो यहाँ पे एक एग्जांपल के तौर पे मैंने दी हुई है रिएक्शन कि सिल्वर नाइट्रेट अपने पास है, दूसरा मेरे पास है NaCl, ये रिएक्शन करके AgCl बना रहे हैं जो प्रेसिपिटेट के फॉर्म में है और सोल्यूबल फॉर्म में अपने पास मिल रहा है AgNO3, ठीक है, सोडियम नाइट्रेट। तो हो क्या रहा है यहाँ पे प्रेसिपिटेट रिएक्शन के अंदर, मान लो तुमने एक बीकर लिया, एक बीकर के अंदर तुमने वाटर लिया, उस वाटर के अंदर तुम क्या कर रहे हो, एक तो सिल्वर नाइट्रेट को तुमने जो अपने पास जो सॉल्यूशन एक्वस मीडियम में बनाया हुआ है उसको तुमने उसके अंदर डाल दिया। दूसरा तुम क्या कर रहे हो, NaCl का सॉल्यूशन जो तुमने माना है वो भी उसके अंदर डाल दिया। अब ये तीनों उसके अंदर डिसॉल्व हो गए, किसके अंदर डिसॉल्व हो गए, वाटर के अंदर। तो वाटर के अंदर जब ये डिसॉल्व हो रहे हैं तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एक आयनिक रिएक्शन होगी, जिसके अंदर हम क्या कह रहे हैं कि जब हमने सिल्वर नाइट्रेट डाला है तो उसके अंदर Ag plus मिला है नाइट्रेट डाला है तो हमें क्या मिल रहा है, NO3 minus उससे सॉल्यूशन के अंदर है। सोडियम क्लोराइड डाला है तो Na plus और Cl minus उसके अंदर है। अब यहाँ पे ये सारे आयन किसके अंदर है, वाटर के अंदर है, एक्वस मीडियम के अंदर है। अब ये आयन में से कुछ आयन अपने आप में रिएक्ट होंगे और क्या करेंगे, प्रेसिपिटेट बनाएंगे। तो यहाँ पे अपने पास क्या हो गया, Ag plus और Cl minus react कर रहे हैं और सॉल्यूशन फेज में अपने पास क्या रह रहा है, Na plus और नाइट्रेट आयन वहां पे सॉल्यूशन फेज के अंदर बने हुए हैं। तो Ag plus और Cl minus जो अपने पास आयन है वो अपने आप में रिएक्शन कर रहे हैं और रिएक्शन होके अपने आप में प्रेसिपिटेट हो रहे हैं, ठीक है। तो इनसॉल्युबल फॉर्म के अंदर अपने आप में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो इस तरह की रिएक्शन को हम कह रहे हैं precipitation reaction. इसका मतलब जब हम एक्वस मीडियम की बात कर रहे हैं इंडिविजुअल इंडिविजुअल के अंदर, तो हमारे पास कितने फोर टाइप के आयन है, Ag plus, NO3 minus, Na plus और Cl minus. जब हम इसको मिक्स कर रहे हैं तो यहाँ पे हमको क्या दिख रहा है कि एक प्रेसिपिटेट बन रहा है, मतलब AgCl precipitate के फॉर्म में जा रहा है और सोलुबल फॉर्म में आयन जो रह रहे हैं वो Na plus और NO3 minus है। क्लियर? तो यहाँ पे भी हम क्या कहते हैं, एक सोलुबिलिटी प्रोडक्ट के रोल की बात करते हैं हम, जिसकी वजह से प्रेसिपिटेशन यहाँ पे होता है। तो सबसे पहले हमने क्या समझा कि precipitation reaction क्या होती है। अब precipitation reaction की अगर हम बात कर रहे हैं तो precipitation reaction जो अपने पास है उसके अंदर भी अपन क्या समझेंगे कि प्रेसिपिटेट बनेगा कैसे, उसके लिए भी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी की रिक्वायरमेंट है जिसकी वजह से अपने पास प्रेसिपिटेट बनेगा। तो प्रेसिपिटेट के अंदर हम क्या कह रहे हैं, the precipitation reaction undergoes in a aqueous solution और मीडियम इन एन आयनिक स्टेट। तो ये पहली लाइन हमको क्या समझाती है कि जब भी हम आयनिक रिएक्शन कर रहे हैं तो आयन का मतलब हम क्या कर रहे हैं, उसको किसी एक्वस मीडियम के अंदर हम डिसॉल्व करेंगे। तो एक्वस मीडियम से हमारा मतलब क्या है, वाटर के अंदर। वाटर का हमारा मतलब क्या है कि एक पोलर मीडियम है। पोलर मीडियम के अंदर हम आयन को डिसॉल्व कर सकते हैं क्योंकि आयन भी अपने पास क्या हो गया, एक पोलर मीडियम का ही पार्ट है। तो हम क्या कह रहे हैं, एक दो तरह की स्पीसीज हमको मिलेगी किसी भी अपन अगर किसी सॉल्ट को अगर अपन वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो एक को बोलते हैं हम केटायन और एक को बोल देते हैं हम एनायन। जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है उसको हमने बोल दिया केटायन, जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है उसको हमने बोल दिया एनायन। तो जब भी सॉल्ट फॉर्म एक्वस मीडियम में डिसॉल्व होगा तो वो अपने आयनिक कंस्टिट्यूएंट के अंदर ब्रेक डाउन हो जाएगा। The reaction taking place between the ions present in the aqueous solution forming the product. अब यहाँ पे हो क्या रहा है, प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग जो भी आयन है वो अलग-अलग आयन जो हमने डाल दिया अलग-अलग कंपोनेंट के अकॉर्डिंग, मान लो तुमने दो या तीन तरह के सॉल्ट उसके अंदर डाल दिए, अब वो सॉल्ट अपने आप में अपने आप में रिएक्शन करेंगे। रिएक्शन की वजह से वो अपने आप में क्या बनाएंगे, कोई इनसोल्युबल सॉल्ट अपने आप में बना रहे हैं या कोई प्रोडक्ट अपने आप में बना रहे हैं।
थर्ड हम क्या देख रहे हैं, the product form at the end point of the precipitation reaction are the precipitate which are insoluble in aqueous solution. अब यहाँ पे जो आयन ने रिएक्शन की जिसकी वजह से हमारे पास क्या बन गया, एक इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होगा। और precipitation reaction are known as the ionic reaction since the ions actively take part in the reaction and form the product. तो यहाँ पे हम ओवरऑल क्या देख रहे हैं कि जो भी आयन है वो आयन अपने आप में क्या कर रहे हैं, रिएक्ट कर रहे हैं और एक अपने आप में रिएक्ट करके अपने पास इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बना रहे हैं। तो this reaction depending on the temperature, concentration of the solution, buffer solution, etc. तो यहाँ पे अगर अपन कहें कि precipitation reaction हो तो क्यों हो, तो उसके लिए भी एक कंडीशन की हम बात करेंगे। यहाँ पे हम एक सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट की भी आगे बात करेंगे जिसका जो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। तो कोई भी चीज़ किसी के अंदर डिसॉल्व हो और प्रेसिपिटेट उसके अंदर बने तो वो प्रेसिपिटेट उसकी एक टेम्परेचर कंडीशन पे डिपेंड करता है। तो इसको हम एक सिंपल एग्जांपल से समझते हैं। जब हम क्रिस्टलाइजेशन कराते हैं तो यहाँ पे भी हम एक थोड़ा सा टेम्परेचर का प्रोसेस हम यूज़ करते हैं। क्या करते हैं हम किसी को सेचुरेटेड, पहले तो सॉल्यूशन बनाते हैं, फिर उसको सेचुरेटेड करते हैं, फिर सुपर सेचुरेटेड करते हैं, फिर टेम्परेचर घटा के हम वहाँ पे क्रिस्टल का फॉर्मेशन कर देते हैं। ठीक है, तो वो एक टेम्परेचर की अलग-अलग डिफरेंट है जिसके अंदर हमने क्रिस्टलाइजेशन को समझा हुआ है। उसी तरीके से हम क्या कह रहे हैं कि एक टेम्परेचर की अलग-अलग कंडीशन है जिसके ऊपर कोई आयन अपने आप में रिएक्ट करके वहाँ पे आयनिक कंसंट्रेशन के अकॉर्डिंग वहाँ पे प्रेसिपिटेट होगा और हमें इनसॉल्युबल प्रोडक्ट वहाँ पे मिल जाएगा। मतलब किसी एक टेम्परेचर पे वो अपने आप में प्रेसिपिटेट बना रहा होगा, किसी एक टेम्परेचर पे नहीं बना रहा होगा। ठीक है, तो इसी को हम दूसरे कंसेप्ट के अकॉर्डिंग समझे तो कंसंट्रेशन का रोल हम समझेंगे तो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग हम क्या कह रहे हैं कि एक कंसंट्रेशन में हम बात कर रहे थे, यहाँ पे एक आयनिक रिएक्शन है, मतलब केटायन और एनायन आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। जब केटायन और एनायन आपस में रिएक्ट करेंगे तो केटायन और एनायन की कंसंट्रेशन की वजह से एक वो कंसंट्रेशन पहुंचेगी जिसके बाद में वो प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे केटायन और एनायन की कंसंट्रेशन का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है प्रेसिपिटेट बनने के लिए, जिसको भी हम KSP वैल्यू बनाएँगे समझेंगे, इसके अंदर समझेंगे। दूसरा हम बात करते हैं बफर सॉल्यूशन। तो बफर सॉल्यूशन अगर हम समझें तो जनरली बफर सॉल्यूशन हम क्या कह देते हैं, वो सॉल्यूशन जिसके अंदर माइन्यूट एसिड और बेस डालें तो जिसकी कंसंट्रेशन का उसके ऊपर कोई इफेक्ट, जो उसके पीएच के अकॉर्डिंग कोई चेंज ना हो। तो इसका मतलब हम क्या कह रहे हैं कि अगर हम प्रेसिपिटेट बनाते समय अगर पीएच को कम या ज़्यादा करेंगे तो भी हमारे अंदर जो प्रेसिपिटेट है उसके बनने और नहीं बनने के ऊपर अफेक्ट आएगा। कैसे आएगा? मान लो कोई रिएक्शन है एसिडिक मीडियम के अंदर ज़्यादा प्रेसिपिटेट होती है, ठीक है। तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, उसको प्रेसिपिटेट कराने के लिए उसका पीएच कम रखेंगे, और कोई बेसिक में होती है तो वहाँ हम उसका पीएच ज़्यादा रखेंगे। तो ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? ये डिपेंड कर रहा है आयन की कंसंट्रेशन के ऊपर। कैसे? अगर तुम किसी सॉल्ट की बात करते हो तो उसके अंदर क्या हो गया, तुम्हारे पास एक केटायन है और एक एनायन है। अगर मैं सिंपल फॉर्म में बात करूँ NaCl, तो NaCl के अंदर अगर मैं कह रहा हूँ तो तुम्हारे पास क्या है, एक Na plus ion है और एक Cl minus ion है। अब इसी के फॉर्म के अकॉर्डिंग मैं अगर मीडियम को सेलेक्ट करूँ तो मैं क्या क्या मीडियम सेलेक्ट कर सकता हूँ बफर मीडियम के अंदर, कि एक अपने पास एल्कलाइन मीडियम हो सकता है जिसके अंदर NaOH अपने पास में बेस फॉर्म में मैं यूज कर रहा हूँ, दूसरा मेरे पास हो सकता है HCl। अब यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ, HCl और NaOH दोनों अपने आप में क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड बेस है। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड बेस अगर मैं NaCl के सॉल्ट के अंदर डालूंगा तो यहाँ पे अपने आप में क्या हो रहा है, अगर मैं HCl डाल रहा हूँ तो वो Cl minus की कंसंट्रेशन को उसके अंदर बढ़ा रहा है। अगर मैं NaOH डाल रहा हूँ तो Na plus ion की कंसंट्रेशन को सॉल्यूशन के अंदर बढ़ा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे एक कॉमन आयन इफेक्ट भी वहाँ पे जनरेट होगा, जिसकी वजह से अपने पास KSP value अपने पास में बढ़ जाएगी। तो इस तरीके से यहाँ पे बफर सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग या पीएच के अकॉर्डिंग हम क्या कर सकते हैं, प्रेसिपिटेशन को अफेक्ट कर सकते हैं। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के अकॉर्डिंग हो। इसके पहले हम जो रिएक्शन पढ़े हैं एसिड बेस titration, यहाँ पे भी हमने कंसेप्ट को समझा है। तो वीक भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं, मगर उसके अकॉर्डिंग अगर सेम आयन होंगे तो कॉमन आयन इफेक्ट पड़ेगा। अगर सेम नहीं भी होंगे, अगर सेम नहीं होंगे, अभी मैंने क्या कहा HCl और NaOH में यूज कर रहा हूं तो उससे Na plus और Cl minus की कंसंट्रेशन के ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, जिससे K L, KSP की वैल्यू अफेक्ट हो रही है। अब मैं ऐसा एसिड और बेस यूज करता हूं जिसके अंदर वो आयन नहीं है, ना तो Na plus है ना Cl minus है, तब भी यहाँ पे पीएच के ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि एसिडिक मीडियम या बेसिक मीडियम है वो रिएक्शन की एंथैल्पी को बढ़ा रहा हो। रिएक्शन की एंथैल्पी को बढ़ाना मतलब उसके सोलुबलाइजेशन में हेल्प कर रहा हो। तो सोलुबलाइजेशन में हेल्प करने का मतलब क्या हो गया कि उसकी वजह से भी केटायन और एनायन की कंसंट्रेशन बढ़ सकती है, ठीक है। तो एंथैल्पी वर्ड मैंने यूज किया मतलब सोलुबलाइजेशन की एंथैल्पी की बात कर रहा हूँ, मतलब कोई सॉल्ट जो तुम किसी सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व कर रहे हो, जब उसके साथ में तुम कोई एसिड या बेस डाल रहे हो तो वो एसिड और बेस अगर कॉमन आयन इफेक्ट नहीं दिखाता है तो वो सोलुबलाइजेशन में अगर इंक्रीज कर रहा है, सोलुबलाइजेशन मतलब सोलुबिलिटी इंक्रीज कर रहा है, तब भी वो आयन की कंसंट्रेशन को बढ़ा सकता है। तो यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं, उस एसिड और बेस के नेचर के अकॉर्डिंग भी हम यहाँ पे प्रेसिपिटेशन के नेचर को समझ सकते हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे precipitation reaction को समझा। precipitation reaction क्या है? वो रिएक्शन जिसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, दो या दो से अधिक सॉल्ट को हम डिसॉल्व कर रहे हैं, वो अपने आयनिक फेज में आ रहा है, और कोई दो या दो से अधिक सॉल्ट जो अपने पास में है उसके अंदर डिसॉल्व होके कोई कॉम्प्लेक्स या इनसॉल्युबल प्रोडक्ट बनाएंगे सॉल्ट फॉर्म में, जो कि उसके अंदर प्रेसिपिटेट फॉर्म में नीचे बैठ जाएगा। और वो किस किस कंडीशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसके मीडियम के अकॉर्डिंग, जो कि अपने पास क्या होना चाहिए, जनरली एक्वस होना चाहिए। एक्वस मतलब पानी होना चाहिए जिसके अंदर वो आयनिक फेज के अंदर आ सके। दूसरा जो प्रोडक्ट उसके अंदर बन रहा है वो अपने आप में क्या है, उस जो एक्वस मीडियम है उसके अंदर डिजोल्व कम हो, मतलब उसकी सोल्युबिलिटी कम से कम हो, ताकि वो इंसॉल्युबल फॉर्म में उसके अंदर सेटल डाउन हो सके, ठीक है। और दूसरा अपन क्या कह रहे हैं कि वो अलग-अलग कंडीशन जिसकी वजह से वो प्रेसिपिटेट बनेगा, वो, वो कंडीशन उसके लिए सुटेबल उसको मिलनी चाहिए। तो यहाँ ओवरऑल हमने क्या समझा कि precipitation reaction क्या होती है।